दोस्तों, अगर मैं यह कहूं कि अगस्त 1684 को आइजैक Newton साहब को यह चैलेंज किया जाता है कि भाई यह आपके लिए एक JEE Advanced के कॉन्सेप्ट के ऊपर एक सवाल है, आपको इसको सॉल्व करके देना है, तो उनकी अप्रोच क्या रही होती? क्या उन्हें भी अपना सर खुजलाया होता? क्या उन्हें भी देखा होता कि मेरे पास समय कितना है यार, कट ऑफ क्या जाएगी, IIT मुंबई सीएससी मेरे को मिलेगी या नहीं मिलेगी? दोस्तों, जिस चैलेंज की हम बात कर रहे हैं उस चैलेंज ने एस्ट्रोनॉमी और फिजिक्स को पहली बार दुनिया के सामने एक साथ लाकर खड़ा कर दिया। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूंगा दोस्तों कि nimbus education की ऐप पर एस्ट्रोनॉमी, Astrophysics, Quantum Computing, इन सबके कोर्सेज चल रहे हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जरूर से एक्सप्लोर कर लेना। जब JEE Advanced में फिजिक्स हम पढ़ते हैं, हम बात करते हैं जब ग्रेविटेशन की, तो हम कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स पढ़ते हैं। जब हम बात करते हैं किसी एक ऑब्जेक्ट की ऑर्बिट की, उसका पाथ क्या होगा अर्थ के चारों तरफ अगर वो घूम रहा है तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी, उसकी ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या होगी, एस्केप वेलोसिटी क्या होती है। अगर वेलोसिटी जो है वो ऑर्बिटल वेलोसिटी से ज़्यादा और एस्केप वेलोसिटी से कम होगी तो वो किस रास्ते जाएगा, अगर वेलोसिटी एस्केप वेलोसिटी से ज़्यादा होगी तो वो किस रास्ते जाएगा। हम ऐसे कुछ फिगर्स भी देखते हैं कि अगर वेलोसिटी ऑर्बिटल वेलोसिटी से कम है तो हमारा जो एक पाथ बनेगा, एक ऑर्बिट बनेगा, वो कैसा बनेगा। रिसेंटली isro के जो लॉन्चेस होते हैं उसमें भी इन ऑर्बिट्स की काफी बातें होती हैं। और अगर हमारी वेलोसिटी ऑर्बिटल वेलोसिटी से ज्यादा लेकिन एस्केप वेलोसिटी से कम है, यानी उस वेलोसिटी से कम है कि वो पार्टिकल अर्थ की ग्रेविटी को छोड़कर पूरा ही निकल जाए, या फिर कुछ ऐसे फिगर्स हम देखते हैं। ये सारे कॉन्सेप्ट्स हम जेईई के लिए पढ़ते हैं दोस्तों, चाहे आप जेईई या नीट एस्पायरेंट हो, इन सारे कॉन्सेप्ट्स को आपने पढ़ा है। साथ ही इन्हीं कॉन्सेप्ट्स के ऊपर कुछ सवाल जो आते हैं, तो अगर हम यहाँ देखें तो JEE Advanced 2021, 2022, 2023 में ये कुछ क्वेश्चंस हैं जहां पर हम देख सकते हैं रेवोल्यूशन अराउंड द सन की बात हो रही है, ऑर्बिट्स की बात हो रही है, टाइम पीरियड की बात हो रही है। यहां पर भी देखें तो यहां पर बात हो रही है इंटरेक्शन की, एस्केप वेलोसिटीज की, यहां पर बात हो रही है अर्थ की ग्रेविटी के कारण फील होने वाले एक्सेलरेशन की, satellites की। तो ये जो सारे कॉन्सेप्ट है कंटिन्यूअसली चेक होते जा रहे हैं। लेकिन वो चैलेंज क्या था और कहां से शुरुआत हुई उसकी, उसको जानने के लिए हमें थोड़ा पीछे से चालू करना पड़ेगा। हमें जाना पड़ेगा साल 1572 में, 1572 में, जब टाइको ब्राहे ने सुपरनोवा को ऑब्जर्व कर लिया था अपने बहुत ही सोफिस्टिकेटेड, उनके पास जो हाईली इंप्रूव्ड इंस्ट्रूमेंट्स थे उनसे, और उनने यह प्रूव कर दिया था जो कि माना जाता था कि भाई हेवंस वर नॉट चेंजिंग, उनने इस चीज को गलत साबित कर दिया। उन्होंने बोला देखो अभी कुछ आसमान में बदल गया है। 1577 की अगर बात करें, 1577 की बात करें, तो टाइको ब्राहे ने यह प्रूव कर दिया था कि भाई जो कॉमेट्स होते हैं वो एटमॉस्फेरिक फिनोमेना नहीं होते हैं, वो कुछ ऐसे फिनोमेना हैं जो बहुत दूर हो रहे हैं, धरती से बहुत बाहर हो रहे हैं। अब प्रॉब्लम ये थी दोस्तों कि टाइको ब्राहे ने अपने सारे सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट्स को यूज किया, लेकिन फिर भी वो यह प्रूव नहीं कर पाए थे कि जो पूरी जो संरचना है, जो अरेंजमेंट है, वो जियोसेंट्रिक है कि हीलियोसेंट्रिक है। और इनको ये कंफ्यूजन था कि अर्थ घूम रही है कि नहीं घूम रही, इसलिए इनने बोल दिया कि जो कोपरनिकस साहब ने मॉडल प्रपोज किया है वो गलत है। कोपरनिकस साहब ने यह बोला था दोस्तों कि अर्थ सेंटर नहीं है, सूरज सेंटर है, सब कुछ सूरज के चारों तरफ घूम रहा है। लेकिन टाइको ब्राहे साहब को लगा था नहीं यार, मैंने तो इतनी सारी ऑब्जर्वेशंस लिए, मुझे तो ऐसा कुछ मिला नहीं। थोड़ी बात आगे बढ़ी दोस्तों, तो वहां पर हमें मिले जोहान्स केपलर। ये दोस्त रहे टाइको ब्राहे के। इनने टाइको ब्राहे ने जो भी ऑब्जर्वेशंस करी थी उस डेटा को उठाया। लकीली बाय चांस इनने बोला कि मैं मार्स जो है उसके डेटा को ऑब्जर्व करूंगा और उसके हिसाब से एक मॉडल बनाऊंगा। फिर इनने अज्यूम किया कि मान लो सर्कल की जगह मैं यह मान लेता हूं कि ये जितने भी प्लैनेट्स हैं सूरज के चारों तरफ इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमते हैं, और डेटा मैच कर गया। इनने यह सारा जो अपनी इनने जो कुछ भी काम किया, उनने 1609 में अपनी किताब एस्ट्रोनॉमिका नोवा में, द न्यू एस्ट्रोनॉमी में पब्लिश करी। इनने तीन लॉ दिए, जिसमें से दो लॉ 1609 में पब्लिश हुए। वो लॉ कुछ ये कहते हैं कि जब कोई भी चीज, मान लो अर्थ और सन की बात करें, तो जब अर्थ और सन के सिस्टम में अर्थ सूरज के चारों तरफ घूमती है तो ये जितने भी शेडेड एरियाज हमें दिख रहे हैं इन सब का एरिया बराबर होगा। अगर हम बात करें टाइम की, तो अगर अर्थ को यहां से यहां तक जाने में टाइम टी लगा, यहां से यहां तक जाने में टाइम टी लगा, यहां से यहां तक जाने में टाइम टी लगा, यहां से यहां तक जाने में टाइम टी लगा, तो ये सारे एरिया बराबर होंगे। और दूसरी बात उन्होंने यह बोली कि जब अर्थ पास में होगी सूरज के तो तेज भागेगी और जब दूर होगी तो धीरे भागेगी। इनका जो तीसरा लॉ था, केपलर ने तीन लॉ दिए थे दोस्तों, उनका जो तीसरा लॉ था वो 1619 में Harmonia Mundi, the harmony of the world नाम की किताब में छपा था। उसमें इनने यह बता दिया था कि जब प्लेनेट सूरज के चारों तरफ घूमते हैं तो उनको जो समय लगेगा, जो उनको टाइम लगेगा सूरज के चारों तरफ घूमने में, वो उनके डिस्टेंस पे डिपेंड करेगा कि वो सूरज से कितना दूर है। लेकिन फिर भी इनके पास ठोस प्रूफ नहीं था जो शुरुआत से अंत तक इन चीजों को जोड़ सके। और सबसे बड़ी बात यह थी कि यह नहीं पता था कि ऐसा होगा क्यों। हम अगर और आगे बढ़े तो उसी वक्त, उसी टाइम में गैलीलियो गैलीली जैसे महारथी भी थे जिनके हाथ में एक जादुई चीज आ गई थी, टेलीस्कोप। और उनने 1609 से 1610 के बीच में वो सब कुछ ढूंढ डाला जिसने उस वक्त की एक जो फिलॉसफी थी कि नहीं धरती ही सेंटर है, बाकी सब घूम रहे हैं, उस फिलॉसफी के परखच्चे उड़ा दिए और इतनी नाराजगी हो गई थी इनसे कि इनको तो हाउस अरेस्ट ही दे दिया गया था। अब देखो उनने क्या क्या किया था। उनके पास टेलीस्कोप आ गया तो उनने बोला भाई जो मून है उस पे क्रेटर्स हैं तो वो परफेक्ट नहीं है। उनने बताया जो मिल्की वे गैलेक्सी है ये जो है ये कोई क्लाउड या कोई ऐसा फिनोमेना नहीं है जो एटमॉस्फेयर के अंदर हो रहा है, लेकिन यह enormous number of individual stars है और जिसका हम भी एक पार्ट है। इनने यह बता दिया था कि जो वीनस है उसके पास खुद की रोशनी नहीं है क्योंकि वो सूरज के चारों तरफ घूम रहा है, धरती भी सूरज के चारों तरफ घूम रही है, तो जो सूरज की रिफ्लेक्शन हो रही है उससे वो चमकता है। उनने यह बता दिया था सूरज जो है वो खुद धब्बेदार है, वो परफेक्ट नहीं है, उसके ऊपर भी सनस्पॉट्स हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जब उन्होंने ये बता दिया था कि भाई जुपिटर जो है उसके पास भी चार खुद के मून है, ये इनने ढूंढे थे जुपिटर के चार मून इनने ढूंढे थे 1610 में। इसने तो पूरे उस बेस को हिला दिया जो ये कहता था कि सब कुछ धरती के चारों तरफ घूम रहा है, क्योंकि इसने यह प्रूव कर दिया था नहीं भाई जुपिटर के चारों तरफ भी चार मून घूम रहे हैं। अब यह जब सारी बातें हो रही थी दोस्तों, इसी वक्त तीन महारथी क्रिस्टोफर रेन जिनने कैथेड्रल का डिजाइन बनाया था जो कि बहुत ही बड़े आर्किटेक्ट थे, रॉबर्ट हुक जो अपने समय के बहुत ही बड़े एक्सपेरिमेंटलिस्ट थे, और एडमंड हेली जिनके नाम पे हेलीज कॉमेट है, वो तीनों मिले और वो मिले थे जनवरी 1684 में। अब जब वो बैठकर बात कर रहे थे तो उनने बोला यार ये सब तो हमें पता है, हमें पता है टाइको ब्राहे के बारे में, हमें पता है केपलर साहब का, गैलीलियो साहब का हमें पता है, हमें पता है कि रिसेंटली जो क्रिश्चियन हिगिंस है उनने भी कोई थ्योरी प्रपोज करी है मोशन को लेके, लेकिन कौन ऐसा इंसान है जो कि मैथमेटिकली प्रूव कर देगा कि अगर हम सूरज के चारों तरफ घूम रहे हैं तो हमारा पाथ कैसा होगा, कौन है जो ये प्रूव कर देगा। अब ये जब चैलेंज सामने आया तो उन तीनों ने बोला हम्म है तो थोड़ा सा मुश्किल। अब यहां पर रॉबर्ट हुक साहब जो थे उनने, क्योंकि वो तो थोड़े से वैसे ही आगे बढ़ के बोलने वाले थे, उन्होंने बोला अरे मेरे पास इसका सॉल्यूशन ऑलरेडी है, लेकिन मैं अभी नहीं दूंगा, मैं तब दूंगा जब आप लोगों को इसकी वर्थ पता चलेगी। तो सबने डिसाइड किया ठीक है भाई दो महीने का समय लेते हैं, दो महीने बाद फिर मिलेंगे और अपने सॉल्यूशंस डिस्कस करेंगे। दोस्तों दो नहीं सात महीने बीत गए लेकिन कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। और फिर आया अगस्त, और अगस्त 1684 में एडमंड हैली ने सोचा यार अब मुश्किल है, अब इस चैलेंज को किसी महारथी को देना पड़ेगा जिसके पास सॉल्यूशन मिल सके। और वो ट्रेन की जर्नी करके पहुंच गए आइजैक Newton साहब के पास। अब आइजैक Newton साहब के पास जब वो पहुंचे तो उन्होंने आइजैक Newton साहब से बोला कि बताइए भाई हमारा यह चैलेंज है कि अगर एक प्लेनेट सूरज के चारों तरफ घूम रहा है और कोई एक ऐसा लो है जो कि इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी में है डिस्टेंस के स्क्वायर के, तो बताओ वो कैसा रास्ता घूमेगा।
आइजैक Newton साहब ने एक सेकंड का भी टाइम नहीं लिया और उन्होंने बोल दिया, हम्म, इलिप्टिकल पाथ होगा, कुछ ऐसा पाथ होगा। तो ये बात तो एडमंड हैली ने बोला, ये भाई ये सारी चीजें तो हमें पता है ना, क्योंकि ये तो हमारे केपलर साहब ने भी बताई है, हमें इसका प्रूफ चाहिए, क्या आप इसको प्रूव कर सकते हैं? अब दोस्तों आइजैक Newton साहब, जिनको यह समझ में नहीं आता था कि आज की डेट क्या है, महीना कौन सा चल रहा है, जिनको एक लंबा अरसा हो गया था अपने बालों में कंघी करे हुए, जिन्हें पता नहीं कब आखिरी बार बैठकर आराम से डिनर खाया था, उनने बोला हम यार मैंने कर तो रखा है पर ढूंढना पड़ेगा। और फिर उनने काफी देर तक कागजों में, अपनी वर्क टेबल पर, अपनी स्टडी में सब जगह ढूंढा, लेकिन उनको कुछ नहीं मिला। अब एडमंड हेनरी को लगा यार अब Newton साहब बोल रहे हैं तो सच ही होगा। तो उन्होंने बोला ठीक है भाई Newton जी आप बताइए कब तक दे पाएंगे। तो Newton ने बोला डोंट वरी, मैं ये सारा काम आपके लिए वापस करूंगा और सब कुछ फिर से डिराइव करके, यह सारी चीज़ें फिर से डिराइव करके मैं आपको भेजता हूं कुछ महीनों में। अब दोस्तों हुआ ये, एडमंड हैली इस आकांक्षा में, इस उत्साह में कि चलो भाई Newton साहब ने बोला तो आ ही जाएगा, वो चले गए वापस अपने गांव, अपने शहर। लेकिन एक, दो, तीन, पाँच, दस महीने बीत गए, साल बीत गया, एडमंड हैली साहब को Newton साहब की साइड से कोई कम्युनिकेशन नहीं मिला। फिर अट्ठारह महीने बाद Newton साहब की एक चिट्ठी आती है, बोलते भाई मैन्यूस्क्रिप्ट तैयार हो गई है और आप एक बार उसको देख लीजिए। अट्ठारह महीने लगे Newton साहब को उस मैन्यूस्क्रिप्ट को तैयार करने में। Newton साहब की वो जो मैन्यूस्क्रिप्ट थी उसको एडमंड हैली ने लिया और सीधे गए रॉयल सोसाइटी के पास और रॉयल सोसाइटी को बोला देखिए भाई कुछ ऐसा काम आइजैक Newton साहब ने करा है, आप देखिए। रॉयल सोसाइटी ने बोला भाई ये तो बहुत अलग है, इसने तो एस्ट्रोनॉमी और मैथमेटिक्स को एक साथ कंबाइन कर दिया, इसने तो एक नई ब्रांच खोल डाली है जो कि बहुत कुछ नए आयाम खोल लेगी आने वाले भविष्य में, इसको पब्लिश करवाइए। एडमंड हैली साहब ने आइजैक Newton के उस वर्क को पब्लिश करवाया और वही आज पूरी दुनिया प्रिंसिपिया के नाम से जानती है, जिसके अंदर Newton साहब ने बहुत ही क्लियरली, ये दोस्तों प्रिंसिपिया, जिसके अंदर Newton साहब ने बहुत क्लियरली यह बात बोली कि जितने भी ऑर्बिट होते हैं वो कॉनिक सेक्शन होते हैं। बिल्कुल जो जेई के एस्पायरेंट्स हैं, जो मैथमेटिक्स में कॉनिक सेक्शन पढ़ते हैं, सर्कल, इलिप्स, पैराबोला, हाइपरबोला, तो Newton साहब ने बोला कि भाई ऑर्बिट जो है they are nothing but conic section और अलग-अलग कंडीशंस होती हैं, और उनने अपने इस वर्क के अंदर हर चीज को डिटेल में एक्सप्लेन किया। एंड दोस्तों जब यह सारा उनने बताया तो आज अगर हम जाकर वापस हमारे जेई या नीट के सवाल देखें, JEE Advanced के क्वेश्चंस देखें, तो हम इस चीज को अप्रिशिएट कर पाएंगे कि एक चैलेंज जो 1684 में थ्रो किया गया था उसने Newton साहब को पुश किया एक अपने वर्क को पब्लिश करवाने में, जहां पे एडमंड हैली ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया, and then rest all is history. अब दोस्तों एंड होने से पहले आपके लिए एक छोटा सा सवाल है, प्रिंसिपिया के कितने वॉल्यूम्स छपे हैं और कब कब छपे हैं, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। और दोस्तों अगर पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना, सब में शेयर करना, अपने सारे फ्रेंड सर्कल में शेयर करना, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन सब तक पहुंचनी चाहिए। और कमेंट सेक्शन में यह भी जरूर बताना कि कैसा लगा। हम्म, बेल आइकन जरूर दबा देना दोस्तों, ताकि आगे आने वाले ऐसे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए। मिलते हैं अगले video में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।